तो भाई लोग ये वाली जो आईडी है ना मेरी, ये थोड़े दिन पहले जो ब्लैकलिस्ट हो गई थी, मेरा जो रैंक वगैरह कुछ भी स्टार्ट नहीं हो रहा था इसके अंदर। तो देख सकते हो अभी जो मेरा इसके अंदर रैंक जो प्लेटिनम है, और देख सकते हो मैंने जो पिछले मंथ के बुये पास के बैजेस भी नहीं ले पाया क्योंकि भाई मैच स्टार्ट हो ही नहीं रहा था। और मैं तुम्हें अपना हिस्ट्री दिखा देता हूँ। देख सकते हो भाई मैंने एक ही मैच खेला था, वो भी चार पांच दिन पहले मैच खेला था, वो भी एक सीएस का खेला था नॉर्मल वाला। तो भाई लोग मैं जो है मैच खेल ही नहीं पा रहा था क्योंकि मेरा आईडी जो है ब्लैकलिस्ट हो गया था, मतलब रैंक तो स्टार्ट हो ही नहीं रहा था। पर भाई लोग अभी जो है ये वाला आईडी जो मेरा जो है अनब्लैकलिस्ट हो चुका है। तो भाई लोग मैंने एक ऐसा ट्रिक यूज किया जिसको यूज करके मैंने जो है अपना आईडी जो है अनब्लैकलिस्ट करा लिया है। तो पहले इसमें जो है रैंक वगैरह कुछ भी स्टार्ट नहीं हो रहा था, तो अभी मैं आपको लाइव देखो एक रैंक स्टार्ट करके दिखाता हूं। तो देख सकते हो मैं यहाँ पर सीएस रैंक स्टार्ट करता हूं। तो भाई लोग देख सकते हो फटाक से यहाँ पर मैच मेरा स्टार्ट हो चुका है और देख सकते हो ये वाला आईडी जो है अनब्लैकलिस्ट हो चुका है। तो भाई लोग आज मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूं जिसको यूज करके आप लोग जो अपना आईडी अनब्लैकलिस्ट कर सकते हो। तो वीडियो को एकदम लास्ट तक देखना। तो भाई लोग जैसा कि मैंने वीडियो को शुरुआत में बताया था, तो मेरा भी एक आईडी जो है ब्लैकलिस्ट हो गया था, उसके अंदर रैंक वगैरह कुछ भी स्टार्ट नहीं हो रहा था, पर वो जो है आईडी अब अनब्लैकलिस्ट हो गया है। तो आज की वीडियो में आपको ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिसको यूज करने के बाद आपका आईडी जो है हंड्रेड परसेंट अनब्लैकलिस्ट हो जाएगा। और भाई लोग आपका आईडी जो है बेवजह ही ब्लैकलिस्ट हो गया, आपने ना हैक यूज किया, ग्लिच वगैरह कुछ भी यूज नहीं किया, फिर भी आपका जो है आईडी ब्लैकलिस्ट हो गया। और आप जो वजह जानना चाहते हो कि मेरा आईडी जो ब्लैकलिस्ट क्यों हुआ, तो भाई लोग वजह जानकर क्या ही करो, क्योंकि आईडी तो आपका ब्लैकलिस्ट हो चुका है। तो इससे अच्छा आप लोग डायरेक्ट उसका सोल्यूशन ही देख लो। तो भाई लोग आपको क्या करना है, आपको अपने क्रोम ब्राउजर पर चले जाना है या आपके पास कोई सा और ब्राउजर है उसके ऊपर चले जाना है। और यहाँ पर आने के बाद आपको सर्च करना है जेंडेक्स Free Fire, ठीक है। तो जेंडेक्स Free Fire सर्च कर देना है आपको सीधा सा, और सबसे ऊपर जो वेबसाइट आएगा ना उसको ओपन कर लेना है। तो भाई लोग इस वेबसाइट का लिंक मैं जो डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहां से भी आप इसको ओपन कर सकते हो। और भाई लोग डरना मत, ये जो हमारे Free Fire का एकदम ऑफिशियल वेबसाइट है। इसमें जो है Free Fire आपकी जो बातें सुनता है, मतलब आपको जो प्रॉब्लम आती है गेम के अंदर, वो प्रॉब्लम हम जो यहाँ पर आके बता सकते हैं हम Free Fire वालों को। तो ये Free Fire का एकदम ऑफिशियल वेबसाइट है। तो इसके बाद आपको यहाँ देख सकते हो ऊपर साइन इन का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको साइन इन वाले बटन पे क्लिक करना है। और उसके बाद आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है कि आपका Free Fire अकाउंट किससे जुड़ा हुआ, मतलब फेसबुक का है, गूगल का है। तो जैसा कि मेरा यहाँ पर गूगल का अकाउंट तो मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो देख सकते हो यहाँ पर लॉगिन हो चुका है। और उसके बाद देख सकते हो यहाँ पर ऊपर मेरा Free Fire का नेम आ चुका है, जो Free Fire में मेरा नेम था। तो जो आपका नेम Free Fire में होगा ना वो आपको यहाँ ऊपर शो होने लगेगा। तो देख सकते हो मेरा नाम बिग वाई ट्रिपल सेवन था Free Fire के अंदर। तो देख सकते हो यहाँ पर मेरे को शो होने लग गया है। फिर आपको आपके नेम पे ही क्लिक करना है और देख सकते हो यहाँ आपको एक ऑप्शन मिलेगा सबमिट अ रिक्वेस्ट, आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे थोड़ा स्क्रॉल करना है और इस एरो पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है गेम कंसर्न्स वाला, ठीक है। इस ऑप्शन को आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। फिर आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है टाइप ऑफ गेम कंसर्न्स में आपको सिलेक्ट करना है यहाँ पर टेक्निकल इशू, ठीक है। ये थर्ड वाला आपको सिलेक्ट करना है जिसके अंदर लिखा हुआ ना मैच मेकिंग, ये वाला आपको सिलेक्ट कर लेना है। और उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर प्रूफ ऑफ जो है लिखा हुआ है ना प्रूफ ऑफ एब्यूज का, इस पर राइट टिक कर देना है। और उसके बाद आपसे पूछेगा आप Free Fire मैक्स में खेलते हो या नॉर्मल Free Fire में खेलते हो, तो यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मैं Free Fire मैक्स में खेलता हूँ, सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। फिर उसके बाद देख सकते हो यहाँ पर लिखा होगा do you stable internet connection, तो इसको भी आपको जो यहाँ पर राइट लगा देना है। तो देख सकते हो उसके बाद आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है कि आप जो किस सिम से जो है Free Fire चलाते हो, तो वो भी आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना। तो जैसे कि मेरी यहाँ पर एयरटेल तो मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। अगर आप जो है वाईफाई वगैरह से चलाते हो तो यहाँ पर देखो अदर आईएसपी आपको सिलेक्ट कर लेना है। और उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर स्क्रीनशॉट और वीडियो वाला इस ऑप्शन है ना, इसको भी आपको टिक लगा देना है। और उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर एक और ऑप्शन मिलेगा प्राइवेसी पॉलिसी वाला, आपको इसको भी राइट लगा देना है। तो देख सकते हो उसके बाद आपको एक और ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिलेगा डिस्क्रिप्शन में। तो देख सकते हो आपको यहाँ पर एक और ऑप्शन मिलेगा डिस्क्रिप्शन वाला। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको लिखना है कि आपको क्या प्रॉब्लम आ रहा है। तो भाई लोग आपको यहाँ पर मैच मेकिंग का प्रॉब्लम आ रहा है ना, तो देख सकते हो मैं जो स्क्रीन पर दे रहा हूँ ना सेम टू सेम आपको ये कॉपी पेस्ट करके यहाँ पर लिख देना, ठीक है।
इसका स्क्रीनशॉट वगैरह जो भी आपको लेना है ले लो। तो यही वाला सेम टू सेम आपको यहाँ पर लिख देना है और उसके बाद यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन मिलेगा एड अटैचमेंट वाला, ठीक है। तो भाई लोग अब ना आपको एक वीडियो बना लेनी, मतलब आपको रैंक वगैरह एक मैच स्टार्ट कर देना है और आपको जो इसकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर लेनी कि आपका जो मैच वगैरह स्टार्ट नहीं हो रहा है, तो आपको दो तीन मिनट की एक वीडियो बना लेनी है और उसके बाद यहाँ पर एड अटैचमेंट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और उस वीडियो को यहाँ पर अपलोड कर देना है, ठीक है। बस आपको इतना सा काम करना था। उसके बाद आपको यहाँ पर सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते देख सकते हो यहाँ पर लिखा हुआ आएगा your request है सक्सेसफुली सबमिटेड, मतलब आपका रिक्वेस्ट यहाँ पर सबमिट हो चुका है Free Fire के पास। तो भाई लोग उसके बाद आपको क्या करना है, देख सकते हो यहाँ पर ऊपर आपका नाम लिखा हुआ आएगा ना, उसके बाद यहाँ पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद देख सकते हो यहाँ पर लिखा होगा my request, आपको इस पर क्लिक करना है। तो देख सकते हो भाई लोग अभी जो मैंने रिक्वेस्ट करी थी वो यहाँ पर तुमको देखने को मिल जाएगी। तो भाई लोग देख सकते हो यहाँ पर मेरे रिक्वेस्ट के ऊपर यहाँ पर ओपन लिखा हुआ आ रहा है, मतलब अभी जो गरेना ने मेरा मैसेज देखा नहीं है, मतलब ये रिक्वेस्ट देखा नहीं है। तो जैसे ही भाई गरेना आपका जो यहाँ पर मैसेज वगैरह देख लेगा, वो आपकी प्रॉब्लम को देखेगा, फिर आपका जो है प्रॉब्लम सॉल्व करने का कोशिश करेगा। तो भाई लोग आपको क्या करना है ना, आपको यहाँ पर वेट करना है। तो भाई लोग ज्यादा से ज्यादा आपको सात आठ दिन यहाँ पर वेट करना पड़ेगा। सात आठ दिन के बाद देखो यहाँ पर और कुछ लिखा हुआ आ जाएगा, यहाँ पर ओपन लिखा है ना, तो देख सकते हो मैं आपको एक स्क्रीनशॉट बताता हूँ। तो अगर सॉल्व लिखा हुआ गया मतलब आपका जो यहाँ पर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा मैच मेकिंग का। तो भाई लोग अब जो सिर्फ आप यहाँ पर वेट ही कर सकते हो, तो आप रिक्वेस्ट डाल के यहाँ पर सिर्फ वेट करना और यहाँ पर सॉल्व लिखा हुआ आ गया, मतलब आपका जो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा आपका मैच मेकिंग का। तो ये वाला ट्रिक जो मैंने यूज किया था जिसकी वजह से मेरा आईडी जो अनब्लैकलिस्ट हो गया। तो भाई लोग आपको भी ये वाला ट्रिक यूज करना है। तो I hope आप सब लोग को आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो शेयर कर देना अपने फ्रेंड के साथ। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।